दोस्तों हम Himalayas को fold mountains कहते हैं, वहीं वेस्टर्न घाट्स को block mountains. लेकिन ये सभी mountains एक दूसरे से अलग कैसे होते हैं, चलिए समझते हैं। सबसे पहले है fold mountains. Earth का आउटर शेल यानी लिथोस्फीयर छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिन्हें टेक्टोनिक प्लेट्स कहते हैं। ये plates semi molten mantle layer के ऊपर फ्लोट करती हैं और लगातार मूव करती रहती हैं। जब ये मूवमेंट की वजह से आपस में टकराती हैं तो इसके बीच मौजूद सेडिमेंट्स, डेब्रिस या रॉक्स कंप्रेशन फोर्स की वजह से ऊपर उठना शुरू कर देते हैं। इस प्रोसेस को फोल्डिंग कहते हैं और फोल्डिंग प्रोसेस से बनने वाले mountains fold mountains कहलाते हैं। Fold mountains को उनकी एज के अकॉर्डिंग दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। ओल्ड fold mountains जिसका एग्जांपल है अरावली हिल्स, और new fold mountains जिसका एग्जांपल है Himalayas. Mountains का दूसरा टाइप है block mountains. जब टेक्टोनिक प्लेट्स में फॉल्ट लाइंस मौजूद हो और फिर ये टेक्टोनिक प्लेट्स मूव करती हैं तो इसके दो रिजल्ट्स हो सकते हैं। या तो अपवर्ड फोर्स की वजह से बीच का हिस्सा राइज हो जाएगा या फिर डाउनवर्ड फोर्स की वजह से ये साइड ब्लॉक्स नीचे ड्रॉप हो जाएंगे। दोनों ही केसेस में बीच का हिस्सा राइज हो जाता है जिसे हॉर्स कहते हैं, और नीचे ड्रॉप डाउन होने वाले पार्ट को ग्रेबिन कहते हैं। इस प्रोसेस से फॉर्म होने वाले mountains block mountains कहलाते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है वेस्टर्न घाट्स या सह्याद्रीज। लास्ट है Residual Mountains जो एलिवेटेड एरिया के erosion से फॉर्म होते हैं, जैसे नल्लमाला हिल्स। तो दोस्तों ये थी कहानी अलग अलग प्रकार के mountains की। अगली वीडियो में आप फिजिकल geography के कौन से कॉन्सेप्ट को समझना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दोस्तों अगर मैं आपसे कहूँ कि Global Warming एक नेचुरल प्रोसेस है जिसे हम रोक नहीं सकते, तो क्या आप बिलीव करेंगे? चलिए समझते हैं कि आखिर क्यों धरती पर इंक्रीज टेम्परेचर्स को हम रोक नहीं सकते। ये थ्योरी नहीं बल्कि एक प्रूवन फैक्ट है जिसे मिलांकोविच नाम के एक साइंटिस्ट ने अपने तीन लॉस के जरिए प्रूव किया है। पहला लॉ कहलाता है एसेंट्रिसिटी। यह है earth जो लगातार अपनी ऑर्बिट में सन के अराउंड रिवॉल्व कर रही है। एसेंट्रिसिटी लॉ के अकॉर्डिंग earth की ऑर्बिट का साइज कांस्टेंट नहीं है और हर एक लाख साल में ये ऑर्बिट कुछ इस तरह से इंक्रीज और डिक्रीज होती है। जब ऑर्बिट का साइज इंक्रीज होता है और अपने लास्ट पॉइंट पर पहुंचता है तो earth और सन के बीच डिस्टेंस मैक्सिमम हो जाती है और earth के टेम्परेचर्स ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाते हैं। वहीं जब ऑर्बिट का साइज डिक्रीज होता है तो सन और earth की डिस्टेंस रिड्यूस होती है और earth के टेम्परेचर्स बढ़ते रहते हैं। सेकेंड लॉ है ऑब्लिक्विटी। ये लॉ कहता है कि earth की एक्सिस जो तेईस एंड हाफ डिग्री पर टिल्टेड है ये भी फिक्स नहीं होता, बल्कि earth की एक्सिस बाईस पॉइंट एक डिग्री से चौबीस पॉइंट पाँच डिग्री के बीच हर इकतालीस हज़ार ईयर्स में कुछ इस तरह से इंक्रीज और डिक्रीज करती है। जब एक्सिस का टिल्ट इंक्रीज होता है तो ज्यादा लैंड पोर्शन सन की तरफ एक्सपोज होता है, जिससे earth के एवरेज टेम्परेचर इंक्रीज होते हैं। लास्ट है एक्सियल प्रेसेशन या वॉबल। इसके अकॉर्डिंग हर छब्बीस हज़ार ईयर्स में earth की एक्सिस का डायरेक्शन कुछ इस तरह से चेंज होता है। इनमें से दो लॉस प्रूवन हैं जो earth के टेम्परेचर्स को इंक्रीज कर रहे हैं। वहीं एक्सियल प्रिसेशन अभी भी हाइपोथेसिस स्टेज में है। दोस्तों क्या आपने पहले सुना था इन लॉस के बारे में? पहले कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगले वीडियो में आप कौन से ऐसे ही इंटरेस्टिंग साइंटिफिक लॉस के बारे में जानना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए।